गारंटी है इस रेसिपी को देखने के बाद से Louki से आपको प्यार हो जाएगा। और गर्मियों में इसे खाने के बाद तो रोज़ ही आप किलो के किलो Louki लेकर आएंगे, ना सब्जी ना पराठे और ना ही हलवा। बहुत ही शानदार तरीके से साबूदाने और Louki से बनेगी ये बहुत ही गजब की रेसिपी। पूरी वीडियो लास्ट तक देखिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगा।
Hello everyone, welcome back to my channel creative class Sarika और मैं हूं SARIKA. तो आइए शुरुआत करते हैं आज की इस बहुत ही मजेदार सी रेसिपी की।
तो आज की ये सुपर डिलीशियस, हेल्दी और बेहद टेस्टी सी रेसिपी बनाना भी बहुत आसान है। उसके लिए मैंने एक सॉफ्ट सी Louki ली है। जितना अच्छा और एकदम ताज़ा फ्रेश Louki लेंगे, आपकी रेसिपी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी और उतनी ही ज़्यादा बढ़िया बनेगी। तो यहाँ पर मैंने Louki को बढ़िया से धो लिया है। इसके जो ऊपर का हिस्सा है यानी जो छिलका है उसको हम हटा लेंगे। आपको जितनी क्वांटिटी में ये रेसिपी बनानी हो उसी हिसाब से आप Louki ले सकते हैं। तो मैंने लगभग 800 ग्राम ये Louki लिया है, छिल छील लिया है मैंने इनको। दोनों साइड्स हम इस तरीके से काट लेंगे। और चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि जो Louki हमने ली है एकदम सॉफ्ट सी लेनी है, बड़े-बड़े बीज ना हो, इस चीज़ का आपको खास ख्याल रखना है, नहीं तो आपकी रेसिपी ख़राब हो सकती है। साइड्स मैंने कट कर लिए हैं। अब इनको बीच से इस तरीके से हम काट लेंगे। ये देखिए, और आप देख सकते हैं Louki कितनी ज़्यादा नरम है। इसमें बीज भी बहुत ही छोटे-छोटे हैं, लेकिन फिर भी हमें इसके जो बीज का हिस्सा है उसको हटाना होगा इस रेसिपी को बनाने के लिए। तो चाकू से या चम्मच की मदद से हम इनको इस तरीके से खुरच कर इनके जो बीज का सीड वाला हिस्सा है, जिसमें छोटे-छोटे से बीज है ना, उसको हमें हटाना होगा। इस रेसिपी में इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। और जो बीज का पोर्शन निकले उसको आप नॉर्मली सब्ज़ी बना सकते हैं या फिर जूस बना सकते हैं या फिर इसको पीस कर आटा गूँथ करके पराठे भी बना सकते हैं। तो यहाँ देखिए इतने ज़्यादा सॉफ्ट है, इसमें छोटे-छोटे बीज हैं, Louki एकदम नरम है, फिर भी हमें इसके जो बीज का हिस्सा है उसको इस रेसिपी में इस्तेमाल नहीं करना है। तो इस तरीके से देख सकते हैं चम्मच की मदद से मैं इनका जो बीज का पल्प वाला हिस्सा है वो हटा लूँगी। तो बहुत ही आसानी से ये निकल जाते हैं। ये देखिए Louki की और भी बहुत ही हेल्दी और एकदम नई नई रेसिपी के लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएंगे, आप जाकर देख सकते हैं। बहुत ही नए नए तरीके की सब्ज़ी और त-, बहुत ही अलग-अलग तरीके की स्वीट्स की रेसिपी भी आपको मिलेगी। तो देख सकते हैं मैंने इनके बीज का हिस्सा इस तरीके से रिमूव कर दिया है। अब जो साइड वाले हिस्से हैं इसी का हमें इस रेसिपी में इस्तेमाल करना है। बिल्कुल भी बीज नहीं होने चाहिए, छोटे-छोटे दाने भी नहीं होने चाहिए, नहीं तो आपकी रेसिपी का लुक और उसका टेस्ट दोनों ख़राब हो जाएगा। तो देखिए इसको इस तरीके से रिमूव कर लिया है मैंने, दोनों साइड्स के Louki हमने बीज हटा दिए हैं। हमारी Louki बिल्कुल तैयार है। आप यहाँ पर Louki की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर 800 ग्राम Louki ले रही हूँ। खासकर गर्मियों में ही इस रेसिपी को अगर आप एक बार बना लेंगे ना तो देखना वाह वाह करते रह जाएंगे और रोज़ इसे बनाना चाहेंगे। बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है और बहुत ज़्यादा ठंडक देने वाली रेसिपी है। देखना आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। साथ ही आप इसे व्रत में भी खा सकते हैं, उतनी ज़्यादा अमेजिंग और बनाना भी आसान है। तो चलिए सारी Louki हमारी तैयार हो गई है। अब हम क्या करेंगे, इसको हम कद्दूकस करेंगे, यानी जो बचा हुआ पोर्शन है उसको हम कद्दूकस करके तैयार करेंगे।
अब ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको मोटे वाले ग्रेटर से नहीं, बारीक वाले ग्रेटर का इस्तेमाल करना है। ये देखें, इतने ज़्यादा छोटे वाले से ही हमें इसको कद्दूकस करना है। अगर आप मोटे वाले से करेंगे ना तो मोटे मोटे Louki के लच्छे इसमें दिखेंगे हमारी रेसिपी में, जो इसका लुक बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं बनाते हैं। तो चलिए इसको बारीक वाले ग्रेटर से हम इस तरीके से कद्दूकस कर देंगे, जिससे कि एकदम पतले पतले से लच्छे हमारे तैयार हो जाएँ Louki के। तो यहाँ देखिए मैंने इनको इस तरीके से कद्दूकस कर लिया है। टेक्सचर आप देख सकते हैं Louki की थिकनेस, ये देखिए एकदम बारीक है, ज़्यादा मोटी नहीं है और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं है कि एकदम पेस्ट हो जाए, इतना भी ज़्यादा बारीक नहीं करना है। तो ये सारी Louki हम इसी बारीक वाले ग्रेटर की मदद से कद्दूकस कर लेंगे। आप यहाँ पर ध्यान रहें, जो Louki की क्वांटिटी है अगर कप से नापे तो लगभग एक या डेढ़ कप के आसपास होना चाहिए, उससे ज़्यादा Louki हमें यूज़ नहीं करना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर इनको बढ़िया से कद्दूकस कर लिया है। चलिए इनको कुक करते हैं। उसके लिए एक भारी तली का बर्तन ले लीजिए, कढ़ाई, भगोना, पतीला, जो भी आपके घर में हो, बड़ा और तली उसकी हैवी होनी चाहिए जिससे आपकी रेसिपी जले नहीं। अच्छे से गर्म होने के बाद एक या दो चम्मच घी डाल दें और इसमें मैंने थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट लिए हैं, जिसमें बादाम, काजू, आप पिस्ता भी ले सकते हैं, मखाने ले सकते हैं, जो भी ड्राई फ्रूट आपको पसंद हो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। इनको हम हल्का सा भून लेंगे, हल्का गोल्डन कलर आ जाए तब हम इनको निकालेंगे। जब ये खाने में एकदम क्रंची से हो जाते हैं ना तो ज़्यादा इनका जायका बढ़ जाता है। तो बढ़िया से ये गोल्डन हो गए हल्के हल्के से, इनको हम निकालेंगे अलग बोल में। और अब जो पैन में घी बच गया है इसी में हम एक चम्मच घी और ऐड करेंगे। अगर आपको घी इस रेसिपी में नहीं पसंद है तो आप एक चम्मच घी में भी बना सकते हैं, ज़्यादा घी डालने की ज़रूरत नहीं है। घी अच्छे से मेल्ट हो गया है, मैंने फिर से एक चम्मच घी डाल दिया था और ये डेढ़ कप के आसपास Louki कद्दूकस की हुई इसमें ऐड कर देंगे। डेढ़ कप Louki से लगभग छः लोगों के लिए रेसिपी बनाकर आप तैयार कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से, बहुत ही टेस्टी तरीके से। और देखना आप इसको खाते खाते थक जाएंगे लेकिन आपका मन नहीं भरेगा। Louki को हम घी में अच्छे से मिलाएंगे और पाँच मिनट तक भून लेंगे, जिससे कि इसमें जो रस है, जो पानी है, वो हल्का सा सूख जाए। आप देखेंगे पैन में धीरे धीरे चिपकने लगेगा, तब समझ जाइए कि आपकी Louki अच्छे से सिक कर तैयार हो चुकी है। ये देखें तीन से चार मिनट के अंदर ही ये बढ़िया से सिक गए हैं और ये हल्के से चिपकने लगे हैं। तो अब इसमें डालने की ज़रूरत है दूध। ये डेढ़ कप Louki के साथ मैंने एक लीटर फुल क्रीम मिल्क का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास फुल क्रीम मिल्क ना हो, टोन मिल्क है, तो उसका भी मैं आपको तरीका बताऊंगी जिससे आपकी रेसिपी शानदार तो बनेगी ही, क्रीमी और बहुत टेस्टी बनेगी। ये पूरा एक लीटर दूध मैंने Louki के साथ ऐड कर लिया है। अब फ्लेम को मीडियम कर लें और दूध को अच्छी तरीके से उबाल आने तक हमें पकाना है। लगभग पाँच से सात मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। आप देखेंगे धीरे धीरे जो दूध है वो गाढ़ा होने लगेगा। और ये देखिए पाँच से छः मिनट के बाद दूध अच्छी तरीके से गाढ़ा होने लगा है। साइड्स में जो इसकी मलाई लग रही है उसको आप इस तरीके से खुरचते रहें ताकि जो मलाई है वो जले नहीं और रेसिपी हमारी एकदम क्रीमी, टेस्टी और लच्छेदार बने। तो देखिए बढ़िया से उबाल आ रहा है। अब इसमें हम थोड़ी सी ये साबूदाना ऐड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर चावल भी ऐड कर सकते हैं, जो नए वाले चावल आते हैं ना, छोटे दाने वाले, वो भी डाल सकते हैं। स्पेशली खीर बनाने के लिए होते हैं। मैंने यहाँ पर साबूदाना इसलिए यूज़ किया है ताकि आप इसे व्रत में भी खा सकें और गर्मियों में ये बहुत ही ठंडक देता है पेट को। तो आप यहाँ पर चार चम्मच साबूदाने को अच्छे से भिगा लें और जब इस दूध में इस तरीके से उबाल आने लगे और Louki हमारी लगभग 80 परसेंट पक जाए, तब हम इसमें ये चार चम्मच साबूदाने भीगे हुए अच्छी तरीके से फुला लीजिएगा। सिर्फ सात आठ मिनट में ये फूल कर तैयार हो जाते हैं। ये पूरा हम इसमें डाल देंगे। तो ज़्यादा नहीं डालें, सिर्फ चार चम्मच डालना है हमें डेढ़ कप साबूदाने के साथ। अच्छी तरीके से मिलाएंगे, तब तक पकाएंगे जब तक कि साबूदाना अच्छे से ट्रांसलूसेंट ना हो जाए, चमकदार ना हो जाए, बढ़िया से कुक ना हो जाए। तो इसको हम मीडियम फ्लेम पे ही लगातार चलाते रहेंगे और तब तक जो दूध है ना वो भी गाढ़ा हो जाएगा और क्रीमी हो जाएगा। अब इसमें डालेंगे चार चम्मच चीनी। अगर आप चीनी नहीं डालना चाहते हैं तो खजूर को भिगो करके पेस्ट बना करके भी डाल सकते हैं, यानी बिना चीनी के भी रेसिपी बहुत शानदार बनती है। तो बढ़िया से मिला लीजिएगा। चीनी हमें ज़्यादा नहीं डालना है। इस रेसिपी को हल्का मीठा ही बनाते हैं, बहुत ज़्यादा हल्का ज़्यादा मीठा बना देंगे तो खाने का मज़ा नहीं आएगा। अब मैं डाल रही हूँ इसमें दूध की मलाई। जो दूध के ऊपर मलाई जम जाती है ना, वो लिया है मैंने, तो लगभग आधा कप लिया है। अगर आपके पास हो तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, या फिर मिल्क पाउडर भी दो चम्मच डाल सकते हैं। इससे इस रेसिपी को बहुत ही जल्दी गाढ़ा होने में मदद मिलेगा और रेसिपी आपकी बहुत ही क्रीमी और टेस्टी बनती है। तो डालकर ज़रूर देखिएगा और आपको बहुत ही जल्दी फ़र्क दिखेगा। अच्छे से डालकर मिला लिया है मैंने और अब इसको पाँच मिनट हम और पकाएंगे ताकि जो दूध है वो एकदम गाढ़ा हो जाए और अच्छी तरीके से कुक हो जाए साबूदाना हमारा। तो चलिए बिना ढके हम इसको पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पका लेंगे और बीच-बीच में चलाते ज़रूर रहिएगा, नहीं तो हाई फ्लेम होने की वजह से दूध तली में लग सकता है, फिर आपकी रेसिपी का टेस्ट और कलर दोनों चेंज हो जाएगा। तो देख सकते हैं मैंने इनको सात मिनट मीडियम फ्लेम पे पकाया है। रेसिपी हमारी ऑलमोस्ट तैयार होने लगी है और देख सकते हैं साबूदाने बढ़िया से कुक हो चुके हैं, ट्रांसलूसेंट हो गए हैं और एकदम क्रीमी सा इसका टेक्सचर आ गया है। तो अब इस स्टेज पर हम डालेंगे इसमें कुटी हुई इलायची। लगभग दो मैंने हरी इलायची ली थी, उनको इस तरीके से कूट लिया है। बढ़िया एकदम मावे वाला खोए वाला टेस्ट देने के लिए मैं डालूंगी इसमें कंडेंस मिल्क और ये घर पर बना है। आप इसका टेक्सचर और इसका कलर देख सकते हैं, बाज़ार से बिल्कुल अलग नहीं है, साथ ही बाज़ार से ज़्यादा हेल्दी है। ये देखें, तो आपको अगर ये रेसिपी देखनी है तो मैंने वीडियो के नीचे लिंक दिया है। बहुत ही आसानी से मैंने कुछ ही चीज़ों से कंडेंस मिल्क बना कर रखा है और आप इसको बहुत ही लंबे समय तक स्टोर भी कर सकते हैं और अपनी मनपसंद किसी भी डिज़र्ट में ऐड कर सकते हैं। तो कंडेंस मिल्क डाल दिया है मैंने लगभग आधा कप के आसपास, अच्छे से मिलाएं। अगर आपको इस Louki ki kheer में थोड़ा सा कलर पसंद है तो आप ग्रीन फूड कलर ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इसे बिना कलर के बनाऊंगी, जो देखने में ज़्यादा अच्छा लग रहा है और खाने में भी हेल्दी होगा। और अगर फूड कलर ऐड करना चाहते हैं तो सिर्फ दो या तीन बूंद डालिएगा, जिससे कि एकदम हल्का सा कलर आएगा। तो चलिए हमारी रेसिपी तैयार हो गई है। अभी ये गर्म है इसलिए थोड़ा सा पतला है, जैसे ही ठंडा होगा वैसे ही ये गाढ़ा हो जाएगा। तो इसको हम ट्रांसफ़र कर लेंगे अलग बर्तन में और चाहें तो आप इसको फ्रिज में रखकर एकदम चिल्ड करके खा सकते हैं।
तो मैंने इनको सर्विंग ट्रे में डाल दिया है और अब आप इसको पहले रूम टेम्परेचर पर ठंडा करें, फिर आप फ्रिज में रखिएगा। गरम गरम ही फ्रिज में नहीं रखना है। मैं इसे पूरी तरीके से ठंडा नहीं करूँगी। चलिए इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर लेंगे, जो हमने ड्राई फ्रूट भून कर रेडी किए थे ना। ये देखिए काजू और बादाम से आप इसमें पिस्ता डाल सकते हैं, केसर के धागे डाल सकते हैं। तो मैं इनको अच्छी तरीके से इस तरीके से सजा लूँगी। जैसे आपको पसंद है आप इसमें कलाकारियाँ कर सकते हैं। मैंगो के पल्प भी बारीक काट करके डाले जा सकते हैं। तो लीजिए हमारी रेसिपी एकदम बढ़िया तैयार है, लग रही है ना एकदम शानदार। तो मैंने थोड़ी सी केसर के धागे और थोड़े से चांदी वर्क के इसके ऊपर लगा दिया है, जिससे एकदम शाही वाला टेस्ट आए और लुक भी इसका बढ़ गया है। तो देखते ही आ गया ना मुँह में पानी। चलिए मैं आपको इन्हें निकाल कर दिखाती हूँ। ये देखिए इसका टेक्सचर, इसकी थिकनेस और इसका लुक देखिए कितना ज़्यादा गजब का है। Louki का एकदम नेचुरल कलर आया है इसमें। अगर आप व्रत में इसे बनाना चाहते हैं तो आप इसको इसी तरीके से बना सकते हैं। रेसिपी कैसी लगी ज़रूर लिख के बताइएगा। अगर पसंद आई तो अपने ढेर सारे फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इन गर्मियों में इस ठंडी ठंडी सी रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और मुझे अपना प्यार और सपोर्ट देने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि हर दिन आपके पास नई नई वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। समर स्पेशल और भी नई नई रेसिपीज़ और मैंगो की रेसिपीज़ आप देखना चाहते हैं तो मैंने वीडियो के नीचे लिंक दिया ही है। इस वीडियो में सबसे बेस्ट पार्ट आपको क्या लगा और आप इस रेसिपी को कौन सी सिटी से देख रहे हैं ज़रूर हमें कमेंट करके बताइएगा। इस ठंडी ठंडी सी रेसिपी को एक बार खाइए, आपको एसी वाली ठंडक ना मिले तो कहना। तो चलिए जल्दी से बनाइए, सबको खिलाइए और सबके साथ शेयर कीजिए। कल आपसे फिर मुलाकात होगी एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.